प्रीविएस क्लास में हमने पढ़ा था कि जो मैंडिलियन डिस ओर्डर है वो कैसे होती है और कितने टाइप के हैं तो उसमें हमने फिनाल कुटोनीरिया, इलकैप Seven Eurya, Albinism को डिसकर्ज किया था और ठैलिसेमिया को बहुत ही ब्रीफ में डिसकर्ज किया था इसके बाद जो हमारी next mendelion disorder है इन disorder में हमारे लिए जो first पढ़ना है वो है sickle cell anemia जिसे हम हिंदी में हसियाकार आरख्तता कहते हैं अब जो sickle cell anemia है वो क्यों होता है तो आपको normal anemia का means पता है कि blood की कमी हो जाती है तो उसे हम anemia कहते है या RBCS की कमी हो जाती है तो उसे हम anemia कहते हैं लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही है वो है sickle cell anemia की यानि हसियाकार आरख्तता की तो जो हसियाकार आरख्तता है वो क्यों होती है तो आपको पता है कि जो हमारा blood होता है उस blood की RBCS में hemoglobin होता है और यह जो hemoglobin है वो हमारी oxygen को carry करने का यानि कि oxygen को पूरी body के parts में distribute करने का वर्क करता है अब जो hemoglobin अडू की अधि हम सनचना को देखें तो उस सनचना में दो श्रंकलाएं 20 आती है hemoglobin क्याडू में एक श्रंकला होती है वो होती है alpha श्रंकला और दूसरी जो है वो होती है beta श्रंकला तो जो हमारी alpha श्रंकला होती है इस alpha श्रंकला में जो amino acids होते है या जो total amino amino होते है वो 141 होते है 141 amino acid यहाँ पे जो double A मैंने लिखा है इस डवली का means है amino acid तो alpha श्रंकला में 141 amino होते हैं और जो हमारी बेटा चैन या जो बेटा श्रंकला होते हैं उस बेटा श्रंकला में 146 amino acids होते हैं अब यदी हम बात करें कि जो हमारी एनिमिया है या sickle cell anemia है उसके लिए कौन सी chain में विक्रती होती हैं तो जो हमारी हिमोगलुविन की बेटा श्रंकला या जो बेटा चैन है उस बेटा चैन में 146 amino होते हैं और यदि हम बात करें छटवे नमबर के अमीनो अमल की यानि की 6th अमीनो एसिड की तो जो हमारा 6th अमीनो एसिड होता है उस अमीनो एसिड का नाम होता है ग्लूटामिक एसिड ग्लूटामिक एसिड सिख्त अमीनो अमल इसका नाम होता है ग्लूटामिक एसिड और इस ग्लूटामिक एसिड को जो बनाने के लिए उत्तरदाई जीन होता है वो जीन A होता है और यह जो A जीन है वो डोमिनाइन्ट होता है यानि जो हमारा 6 नमबर पे ग्लूटामिक एसिड पाया जा रहा है उस ग्लूटामिक एसिड को बनाने का जो काम है वो एक प्रभावी जीन एक के द्वारा होता है प्रभावी जीन एक के द्वारा लेकिन जब यह जो प्रभावी जीन A है इसके इस्थान पर एक और आप्रभावी जीन आ जाता है उसे हम S से रिप्रेजेंट करते हैं और यह जो हमारा आसा माने आने के आप्रभावी जीन S होता है इस जीन के कारण 6 नंबर पर ग्लुटामिक एसिड के प्लेस पर एक और नया एसिड आ जाता है जिसे हम वैलीन अमीनोमल बोलते हैं वैलीन अमीनोमल बैलीन अमीनो एसिड और यह जो वैलीन अमीनो एसिड है यह वैलीन अमीनो एसिड आसा माने होता है और आसा माने होने के कारण यह जो हमारे ब्लड की RBCS होती है उन RBCS को उनका जो नॉर्मल RBCS होती है मालनी जी हमारी RBCS है और इस RBCS में जो गोलाकार होती है लेकिन गोलाकार होने की प्लेस पर जब हमारी RBC हसिये के आकार की हो जाती है यानि कि ये हसिये के आकार की क्यों होती है इसका भी एक रीजन होता है ये इस कारण से होती है क्य ivesseलोटामिक की प्लेस पर वैलीन आ गया है यह जो वैलीन है वो अक्सिजन को कारी करने में हैलपफून नहीं होता जिस कारण जो rbcs होती हैं उनमें rbcs में oxygen की कमी हो जाती है जिस कारण वो सिकुड जाती है और सिकुड़ी के कारण उनका जो शेप है वो गोल की अपिक्षा हसिये के आकार या सिकल के आकार या हम कह सकते हैं C आकार की हो जाती है C या सिकल और इस गोल आकार की अपिक्षा हमारी RBC इस टाइप की हो जाती है यह हमारी सिकडी ही RBCS है और इस RBCS के पाय जाने के कारण oxygen कैरी नहीं हो पाती और oxygen हमारी body में नहीं पहुँच पाती organs में नहीं पहुँच पाती तो हमारी जो इस oxygen की कमी के कारण बैथ भी हो जाती है इसी कारण इसे हम sickle cell anemia जिसमें जो anemia है वो sickle cell यानि के RBCS के जो कोशिकाएं होती है उनके हसिये सिकल यानि हसिये के shape में हो जाने के कारण होती है और इसे हम दात्र कोशिका आरत्ता भी कहते हैं अब यदि हम बात करें second की mandalian disorder की तो वो है असंगत जीन के कारण होने वाले विकार यानिकी होते हैं उनमें है हमारा जो सबसे important है वो है erythro blastocyst fetalis अब यहाँ पियदी हम इसको तोड़ कर देखें तो erythro blastocyst erythro का अर्थ RBCS से होता है और RBCS आपको पता है कि क्या होती है लाल रुधिर कानू होती है और blastocyst आपको previous class में बताया था कि जो blastocyst है वो क्या होती है यह हमारी blastocyst है वो ग्रोणी अवस्था में गोलाकार कोशिकाओं का समोव होती है जिसे हम blastocyst कहते हैं और fetalis यहाँ पे हमारे fetus से बना है और आपको पता है जो हमारे 10 माह का शिशो होता है या 10 वीक्स का जो बेबी होता है उसे हम fetus कहते है और fetalis यहाँ पे erythroblastocyst fetalis है तो इसमें सबसे पहले हम देखें कि जो हमारे scientist Land Steiner और जो Wiener थे उन Land Steiner और Wiener ने एक बंदर था रीसस नाम था उस बंदर का उस बंदर में एक antigen की खोज की यानि जब उसकी blood को निकाला तो उसमें जो RBCS थी उन RBCS की membrane पर एक antigen था और इस antigen को उन्होंने RH कारक कहा RH factor और इस RH factor की उपस्थिति और अनुपस्थिति की ही आधार पर हम बताते हैं कि जो blood group है वो positive होगा या negative होगा तो यहाँ पर जो RH कारक है इस RH कारक में यदि हमारी RBCS की जिली पर ये RBCS इसकी membrane पर antigen है present है तो इसे हम RH positive और यदि present नहीं है तो इसे हम RH negative कहते हैं और ये जब RH positive पिता और RH negative माता कि जो संतान है वो RH negative होती है और प्रारम में उसमें कोई जो हमारा RH antigen है उसके प्रती antibody नहीं होती यानि जो इस antigen को पहचान सके वो antibody naturally हमारी body में नहीं होती और जब गर्भावस्था में जो भून होता है उस भून का placenta की माध्यम या अपरा की माध्यम से जो blood रहता है वो माता की body में जाता है और जो female होती है उसमें ये antigen नहीं होने के कारण antibody नहीं बनती लेकिन जब वो second बार enter करता है या placenta की माध्यम से blood जाता है तो इसमें RH factor बनने लगता है जिस कारण female की body में antibodies बनती है लेकिन जो second children होता है उसमें ये antibodies बहुत जादा बन जाती है जिस कारण ये जो baby होता है उसकी death हो जाती है क्योंकि यहाँ पे abnormal antigen बनेगा और abnormal antigen के प्रती कोई antibody नहीं बन पाएगी तो इस कारण इस diseases को हम erythroblastosis fetalis कहते हैं तो इस प्रकार हमने देखा कि mandalian disorder कितने types के है कौन-कौन से है manly हमने इसमें सभी को एक-एक करके बहुत ही brief में पढ़ा है लेकिन phenylketonuria, elcaptonuria albinism, thalassemia ये जो हमारी sickle cell anemia जो हमारे असंगत जीन के कारण abnormality या disorder होते हैं उनमें यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी doubt है या आपको कुछ भी इसमें समझ में नहीं आया तो आपको इस वीडियो को pause करके इसे और अच्छे से देखकर note down कर सकते हैं और फिर भी आपको समझ में ना आए तो आप इसे comment box में लिखकर अपने doubt को भेज सकते हैं और आपको कांसर में जाए